नवसकार, मेरा नाम डॉक्ड़ ईशा पउजा है आज हम बात करीगे ब्लीडिन पर रेक्टम मतलब लेटिंग के रस्ते रहोग ना मल्दवार के रहोग ना इसके कारण और लक्षन के बारे में इसके हम आज कारण के बारों में بात करते हैं पहला और most common कारण है hemorrhoids यानि बवासीर और piles इसमें मरीज को जनरली बिल्कुल bright red color का blood आता है और blood हमारे stools के साथ separate होता है इसका मतलब yellow color का stool अलगाता है और खूल अलग से आता है या तो टपका टपका करके या धार में आता है इसमें मरीज को जनरली कबजी होती है और ले सीवियर पेन होता है लेटरिन करते समय और कई बार लेटरिन के एक घंटे बाद भी दर्द रहता है इसमें बहुत टिपिकल होता है कि लेटरिन के उपर एक धार जैसा blood अलग से लगके आता है तीसरा कारण जिसमें थोड़ा गाडा खून आता है इसका मतलब वह हमारे rectum या left side of colon से हैं गाडा कलर का खून के क्या कारण होता है अलसर, polyp या tumor जनरली इसमें rectum या उपरी भाग of large intestine involved होती है इसके अलसर के क्या कारण है अगर कोई elderly patient है उसको लंबे टाइम से कबजी की दिक्कत हो रही है तो उसमें rectum के अंदर अलसर बन जाता है जिसको solitary rectal ulcer syndrome कह करते हैं दूसरा infection और dial disease जैसे amoebiasis, typhoid इसमें भी मरीज को latin के रस्ते खून आ सकता है इसके associated symptoms usually पेट में दर्ध होना, बुखार होना और इसमें हमें short history मिलती हैं चोथा कारण है inflammatory bowel disease ये दो तरह से होता है ulcerative colitis और Crohn's disease जिसको संग्रैनी की बिमारी भी कहते हैं इसके अंदर blood के साथ, जो stool के साथ blood usually mix करके आता है मरीज को associated symptoms होते हैं fever, पेट में दर्ध होना, वजन कम होना, भूख कम लगना जैसे symptoms भी होते हैं पाच्वा कारण है colorectal cancer, colorectal cancer में मरीज को अलग लग तरह के symptoms आते हैं जैसे latin के रस्ते खून के अलावा मरीज का वजन कम हो alternate bowel habits होना, furious diarrhea होना, भूख कम लगना जैसे symptoms आते हैं छटा कारण हो गया diverticular disease, सात्वा कारण हो गया angio dysplasia, angio dysplasia और vascular lesions तो इस बिमारी को diagnose और treat कैसे करेगी, diagnosis के लिए हम इसमें दूरबीन की जांच करते हैं जिसको colonoscopy कहते हैं अकर मरीज को जैसे polyp है तो हम polypectomy भी साथ म biopsy ले लेते हैं, तो एक simple दूरबीन की जांच मतलब colonoscopy से हम बीमारी का पता लगा लेते हैं, दूसरा इसका treatment कैसे करेगे, सबसे पहले अगर हमें मरीज का कारण पता चल चुका है, तो हम कारण को treat करेगे, जैसे hemorrhoids में मरीज को लंबे टाइम से कबजी है, तो सबसे प लगाने की दवाई देते हैं, सेका देते हैं, और refractory cases में भी surgery उपलब्ध है, अगर मरीज को inflammatory bowel disease है या colorectal cancer है, तो इसका भी treatment medical plus surgical treatment available है, आपको अगर इस तरह के कोई भी लक्षन है, तो मुझसे संपर्ख करे, positron CTOPD में धन्यवाद